एक बार की बात है, एक जंगल में एक भूत और चुड़ैल रहा करते थे। दोनों पति पत्नी थे। चुड़ैल की आदत थी वो अक्सर भूत की छोटी छोटी बातों पर नाराज़ हो जाया करती थी। एक दिन ऐसे ही किसी बात पर चुड़ैल अपने भूत पति से नाराज़ थी।
अरे ओ मेरी चुड़ैलों की रानी, आज कहाँ गुम हो सुबह से?
तुम्हें मुझसे क्या? तुम तो जाओ, जाकर मज़े से खरगोश का शिकार करो और खाओ।
अरे अरे, अचानक से क्या हुआ? क्या तुमको भी वो खरगोश खाने का मन था? तुम्हें मुझसे कहना चाहिए था ना।
नहीं, मुझे कोई खरगोश नहीं खाना। और मैं यहाँ रात भर से सोच सोच कर परेशान हो रही थी और तुमको मालूम ही नहीं कि मैं तुमसे क्यों गुस्सा हूँ। और वो छोड़ो, तुमको तो ये भी नहीं मालूम कि मैं तुमसे गुस्सा भी हूँ। हम्म।
अरे मेरी जान, तो तुम खुद ही क्यों नहीं बता देती कि तुम क्यों गुस्सा थी मुझसे?
नहीं, अब मुझे नहीं बताना। अब जाओ तुम यहाँ से।
ओहो, ठीक है, मैं जा रहा हूँ गाँव में रात के खाने का कुछ इंतज़ाम करने। तुम यहीं रुकना, ठीक है ना?
हम्म जहाँ जाना है जाओ और जो करना है करो। फिर भूत गाँव में चला जाता है और किसी इंसान को ढूँढने लगता है कि तभी उसे एक डायन दिखती है।
अरे, तुम तो एक डायन हो ना? हमेशा डायनों के बारे में मैंने किस्से कहानियों में सुना था, आज तुम्हें देख भी लिया।
ओहो, तुम तो एक भूत हो, तुम यहीं के रहने वाले हो क्या?
<laughs> नहीं नहीं, मैं तो पास के जंगल में अपनी पत्नी चुड़ैल के साथ रहता हूँ। यहाँ तो मैं अक्सर शिकार ढूँढने आता हूँ बस। और तुम?
ओह अच्छा, मैं मैं तो बस यहाँ से गुजर रही थी। मुझे दरअसल दूसरे गाँव जाना है।
अच्छा अच्छा, वैसे तुम्हारी चोटी तो दिखाना जरा, क्या वो सच में बहुत लंबी है? <laughs> दरअसल कहानियों में डायनों के बारे में इतना सुना है ना कि मैं तुम्हें बता नहीं सकता। सुना है तुम्हारी सारी ताकत तुम्हारी चोटी में होती है और इसीलिए वो बहुत मोटी होती है।
हाँ हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक सुना है। ये देखो, कितनी मोटी है मेरी चोटी। भूत डायन की चोटी को छूकर देखने लगता है कि तभी वहाँ पर चुड़ैल आ जाती है। वाह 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 वाह, देखो तो जरा क्या हो रहा है यहाँ। मुझे यही बोलकर तुम यहाँ गाँव में आए थे ना कि तुम्हें शिकार ढूँढने जाना है और यहाँ पर तुम इस डायन के साथ मज़े कर रहे हो।
अरे नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, तुम तो मुझे गलत समझ रही हो।
तो तुम भला इस डायन की चोटी के साथ क्या कर रहे थे? बस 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 अब बहुत हो गया। तुम मुझे समझते ही नहीं। मैं अब यहाँ से दूर जा रही हूँ। ये जंगल छोड़कर तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे होने ना होने से। मैं अपने मायके जा रही हूँ, वो भी अभी के अभी। तुम इसी डायन के साथ अपना नया घर बसा लेना। ये सुनकर भूत को भी बहुत गुस्सा आता है।
बस भी करो, तुम तो हर वक्त बस नाराज़ ही रहती हो। अब जाओ, नहीं मनाऊँगा मैं तुम्हें। जहाँ जाना हो तुम्हें तुम जा सकती हो। तुम्हें मनाते मनाते मैं अब थक गया हूँ।
ये सुनकर चुड़ैल को बहुत दुख होता है और वो नाराज़ होकर अपने मायके चली जाती है। इधर भूत का अब चुड़ैल के जाने से दिल नहीं लग रहा था। उसे हर वक्त अपनी नाराज़ चुड़ैल बीवी की याद सता रही थी। ये क्या? तुमने उसे जाने दिया। लगता है तुम सच में अपनी चुड़ैल से बोर हो गए थे। क्यों ना अब तुम मुझसे शादी कर लो?
नहीं, वो बस नाराज़ हुई है। मुझे पता है वो वापस आ जाएगी। तुम जाओ यहाँ से, मैं उसके अलावा और किसी के बारे में नहीं सोच सकता।
ये सुनकर डायन वहाँ से मुँह बनाकर चली जाती है। पर गाँव में तीन लड़के पिंटू, मिंटू और चिंटू ये सब होते हुए देख लेते हैं।
मिंटू और चिंटू, तुम लोग समझे कुछ? इतने सालों से जो भूत और चुड़ैल हमारे गाँव वालों को खा रहे थे, उनमें झगड़ा हो गया है और चुड़ैल इस भूत से नाराज़ होकर इसे छोड़कर चली गई है। हाँ पिंटू, पर अब हमें इससे क्या? इन चुड़ैलों और भूतों के मामलों से दूर ही रहे तो बह... अरे नहीं मिंटू, अगर चुड़ैल पहले से जा चुकी है, इसका मतलब ये है कि ये भूत अब अकेला है और हम इसे गाँव वालों की मदद से मार मार कर इस गाँव से दूर भगा सकते हैं। एकदम सही कहा चिंटू तूने, मैं भी यही सोच रहा था। चल जल्दी से चलकर गाँव वालों को सब बताते हैं ताकि हम इस भूत के बच्चे को मार मार कर यहाँ से भगाएँ। सोचना कितना मज़ा आएगा। <laughs>
तीनों दोस्त हँसते हैं और पिंटू, मिंटू, चिंटू गाँव के सरपंच के घर की तरफ़ चल देते हैं। सरपंच के घर पहुंचकर सबसे पहले पिंटू कहता है,
सरपंच जी, बहुत बढ़िया खबर लेकर आया हूँ आपके लिए। अच्छा, भला वो क्या पिंटू? दरअसल जिस चुड़ैल और भूत ने मिलकर आपकी दादी को और गाँव के कई लोगों को खाया था, उनमें झगड़ा हो गया है और चुड़ैल नाराज़ होकर गाँव छोड़कर भाग गई है। अब वो भूत एकदम अकेला है। हम चाहें तो उससे बदला ले सकते हैं अब। हम्म।
क्या क्या सच में? अरे, ये तो सच में बहुत ही अच्छी खबर है। वाह वाह।
हाँ हाँ सरपंच जी, हमने ये सब होते हुए अपनी आँखों से देखा है, आँखों से।
अगर तुम लोगों की बात सच है तो मैं तुम लोगों को ये खबर लाने के लिए इनाम ज़रूर दूँगा। मैं कब से उस भूत और चुड़ैल से बदला लेना चाहता था।
सभी लोग सोच में पड़ जाते हैं कि तभी चिंटू को एक आइडिया आता है।
मैं समझ गया कि हमें क्या करना है। हम सब डंडे वाले तांत्रिक बाबा के पास चलते हैं और उनसे ऐसे डंडे लेकर आते हैं जिससे हम उस भूत को मार सकें। आज रात जब भूत अपने जंगल में शांति से सो रहा होगा, तब हम सब मिलकर उन्हीं डंडों से उस भूत को बहुत मारेंगे, जिसके बाद वो तड़प तड़प कर मर जाएगा।
हम्म वाह, ये तरीका बुरा तो नहीं है। हम्म तो ठीक है। फिर चिंटू, पिंटू और मिंटू, तांत्रिक से डंडे लाने का काम मैं तुम तीनों को ही सौंपता हूँ। तुम इसे संभालो, फिर हम सब शाम को वहाँ चलेंगे।
शाम हो जाती है और गाँव वाले सरपंच के साथ जंगल पहुँच जाते हैं। भूत आराम से एक पेड़ पर सोया हुआ था और उसे कुछ भी खबर नहीं थी कि आगे क्या होने वाला है। सभी लोग एक साथ भूत की तरफ़ बढ़ते हैं और जैसे ही एक आदमी भूत को डंडे से मारने जाता है, कोई उसे रोक लेता है। पीछे से डायन अपनी चोटी लंबी करके उस आदमी के डंडे को जकड़ लेती है और अपनी तरफ़ खींच लेती है। सभी लोग पीछे मुड़कर देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं। भूत की बीवी अपने साथ डायन और कई सारे भूतों को लेकर आई थी। ये शोर सुनकर भूत की नींद खुल जाती है और सामने इतने सारे लोगों को एक साथ देखकर वो हैरान हो जाता है। तुम सबकी इतनी हिम्मत! तुमने सोचा भी कैसे कि तुम मेरे पति को मारोगे? मैं तुम लोगों को कच्चा चबा जाऊँगी। इतना कहकर चुड़ैल और भूतों ने गाँव वालों पर हमला कर दिया और उनके सभी डंडे भी तोड़ दिए। डायन अपनी चोटी से लोगों को उठा उठा कर पटक रही थी और भूत दूर खड़ा ये सब देख रहा था। थोड़ी देर बाद गाँव वाले अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग गए। तब भूत अपनी बीवी के पास आया और उससे बोला,
ये सब क्या हो रहा है? तुम तो अपने मायके चली गई थी ना, तो फिर तुम यहाँ वापस कैसे आई? और ये सारे गाँव वाले आखिर यहाँ क्यों आए थे?
जब मेरा तुमसे झगड़ा हो गया था तो मैं अपने मायके जा रही थी, लेकिन आधे रास्ते जाकर मुझे तुम्हारी याद आने लगी, इसीलिए मैं वापस मुड़ गई और फिर मुझे ये डायन मिली। इसने मुझे सब बता दिया कि मुझे कैसे गलतफहमी हो गई थी, और तो और इसने मुझे कुछ और भी बताया। अरे, जब मैं तुमसे मिलकर गाँव के अंदर गई, तब मैंने इन गाँव वालों और सरपंच को आपस में बातें करते हुए सुना कि ये सब तुम्हें अकेला पाकर मारने वाले हैं। हाँ, और जैसे ही मुझे ये सब पता चला, मैं फ़ौरन अपने मायके गई और अपने सभी भूत भाइयों को बुला लाई, ताकि तुम्हें बचा सकूँ और इन गाँव वालों को सबक सिखा सकूँ। भूत और उसकी बीवी को लड़ते देख डायन बाकी के भूतों से बोली, चलो भाइयों, अपने अपने घर जाओ, ये लोग तो ऐसे ही लड़ते रहेंगे, अब हमारा यहाँ पर कोई काम नहीं है। <laughs> फिर सभी भूत चले जाते हैं और भूत और उसकी बीवी लड़ते झगड़ते हुए भी खुशी खुशी एक साथ रहने लगते हैं।